Hello guys, welcome to my YouTube channel GS classes by sanju sir. दोस्तों, आज हम लोग चर्चा करेंगे, हम लोग डिस्कस करेंगे भारतीय अर्थव्यवस्था एक परिचय। ये काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है। इस टॉपिक से प्रायः सभी परीक्षाओं में प्रश्न आते हैं, चाहे डेफिनेशन से रिलेटेड हो या अनफैक्ट। तो चलिए दोस्तों, इस महत्वपूर्ण चैप्टर को हम लोग चर्चा करते हैं और आशा है कि ये काफ़ी महत्वपूर्ण है और आपके लिए काफ़ी लाभकारी साबित होगा। तो सबसे पहले है अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र का डेफिनेशन है दोस्तों, सामान्यतः नाम के अनुसार जो है अर्थशास्त्र अर्थात धन का शास्त्र, इसका जो शाब्दिक अर्थ होता है धन का शास्त्र। इसके अंतर्गत धन और उससे संबंधित सभी पक्षों का समग्र अध्ययन यानी पूर्ण रूप से अध्ययन और उसका विश्लेषण किया जाता है, वही अर्थशास्त्र कहलाता है। चलिए देखिए, अर्थशास्त्र के मुख्य तौर पर पांच स्तंभ में विभाजित किया गया है: उत्पादन, उपभोग, वितरण, विनिमय और उसका लोकवित्त। इसका कुछ परिभाषा है दोस्तों जो अर्थशास्त्री के द्वारा दिया गया है, जैसे अल्फ्रेड मार्शल, इनके द्वारा बताया गया है कि अर्थशास्त्र जो है मनुष्य के व्यवहार का अध्ययन है। अर्थात इसका मीनिंग समझिए कि अर्थशास्त्र जो है मनुष्य के व्यवहार के अध्ययन से संबंधित है। एडम स्मिथ जो सबसे महत्वपूर्ण अर्थशास्त्री हैं, इसके अनुसार अर्थशास्त्र धन का विज्ञान है और इन्हें ही अर्थशास्त्र का जनक भी कहा जाता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। नियंत्रण के आधार पर वर्गीकरण निम्न रूप से किया जाता है। ठीक है, तो उदारवादी व्यवस्था, लिबरल इकोनॉमी, इसके अंतर्गत देखते हैं दोस्तों, इस तरह का जो है आपको परिभाषा में डेफिनेशन से संबंधित या लिबरल इकोनॉमी क्या है, इस कंटेंट से भी क्वेश्चन दिया जा सकता है। तो इसको चलिए समझते हैं कि उदारवादी अर्थव्यवस्था के अंतर्गत क्या-क्या चीज़ आता है। उदारवादी अर्थव्यवस्था में पूंजी निवेश, उत्पादन के साधनों, उत्पादन के वितरण और धन के वितरण पर निजी क्षेत्र का नियंत्रण रहता है। दोस्तों, हम लोग यही समझते हैं कि लिबरल इकोनॉमी के अंतर्गत जो है इस पर स्वामित्व जो है निजी क्षेत्रों का रहता है, निजी क्षेत्र का नियंत्रण रहता है। यह व्यवस्था जो है एडम स्मिथ के द्वारा दिए गए और हस्तक्षेप के सिद्धांत पर कार्य करती है, जिसमें सरकार का नियंत्रण जो है बहुत न्यूनतम रहता है।
चलिए दोस्तों, इसका जो उदाहरण है अमेरिके जैसे पूंजीपति देश जो भी हो, विकसित देश, उसके अंतर्गत लिबरल इकोनॉमी है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, सोशलिस्ट यानी समाजवादी अर्थव्यवस्था। इसके अंतर्गत जो है, जैसा नाम से पता चलता है कि समाजवादी, समाजवादी अर्थव्यवस्था में समस्त आर्थिक गतिविधियां का संचालन नियंत्रण सरकार के द्वारा किया जाता है। अर्थात उत्पादन के साधनों और उत्पाद दोनों पर सार्वजनिक स्वामित्व का महत्व रहता है। आप ये कहें कि उस पर सरकारी नियंत्रण रहता है। चलिए, मिश्रित अर्थव्यवस्था, मिक्स्ड इकोनॉमी, इकोनॉमी जो है, मिश्रित अर्थव्यवस्था के अंतर्गत जो है उदारवादी और समाजवादी दोनों, दोनों अर्थव्यवस्थाओं को मिश्रित अर्थव्यवस्था है। दोस्तों, कहने का तात्पर्य है कि समाजवादी और लिबरल यानी निजी क्षेत्र और सरकारी क्षेत्र दोनों का स्वामित्व के अर्थव्यवस्था को मिश्रित अर्थव्यवस्था कहा जाता है। इसका उदाहरण हमारा देश भारत है। इस तरह के क्वेश्चन भी कई बार परीक्षा में पूछे जा चुके हैं कि भारत का इकोनॉमी कैसी है, तो मिश्रित अर्थव्यवस्था। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। मिश्रित अर्थव्यवस्था की कल्पना उन्नीस सौ उनतीस की महामंदी के बाद किया गया है। चलिए अब देखते हैं विकास के आधार पर वर्गीकरण। दोस्तों, आम बोलचाल की भाषा में भी हम लोग चर्चा करते हैं और विकसित, विकासशील और विकसित राष्ट्र, विकसित अर्थव्यवस्था, डेवलप्ड इकोनॉमी, डेवलपिंग कंट्री। जैसे हमारा देश भारत जो है विकासशील राष्ट्र के अंतर्गत आता है, यहाँ की अर्थव्यवस्था विकासशील अर्थव्यवस्था के अंतर्गत है, उसी का चर्चा करते हैं हम लोग। तो अविकसित क्या है, अल्प विकसित या अनडेवलप्ड इकोनॉमी। इसके अंतर्गत तीनों जो प्रकार के साधन है, प्राकृतिक, भौतिक और मानवीय, में से कोई भी एक साधन नगण्य रहता है। जैसे इसका उदाहरण आप दक्षिण अफ्रीकी देश से कई देश हैं, ध्रुवीय क्षेत्र आएगा और रेगिस्तान के क्षेत्र आएगा। विकासशील देश जो है डेवलपिंग इकोनॉमी, इसके अंतर्गत जहां एक ओर प्रयुक्त या अर्धप्रयुक्त मानव शक्ति हो तो दूसरी ओर और शोषित प्राकृतिक साधनों की न्यून मात्रा में उपलब्धता पाई जाती है। इसका उदाहरण है भारत और दक्षिण अफ्रीका के कई देश। ठीक है, अर्थात प्राकृतिक और मानव के जो संसाधन का उपयोग जहां शत प्रतिशत नहीं होता है वो विकासशील देश के अंतर्गत विकासशील अर्थव्यवस्था का उदाहरण है। अब देखिए विकसित अर्थव्यवस्था, इसके आप रिस्पेक्ट में आप उस दोनों को और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। उन देशों को विकसित अर्थव्यवस्था कहा जाता है जहां उत्पादन के तीनों संसाधन, यहाँ ध्यान देने की बात है दोस्तों, उत्पादन के तीनों संसाधन अर्थात प्राकृतिक, मानवीय और भौतिक पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध है और उसका अनुकूलतम समुचित प्रयोग किया जाता है। बहुत ही सिंपल सा आप इस परिभाषा के जरिए उस अविकसित और विकासशील अर्थव्यवस्था की को समझ सकते हैं कि ये जो तीनों संसाधन है वो विकसित अर्थव्यवस्था के अंतर्गत इसका उपयोग पूर्ण रूप से किया जाता है और विकासशील और अविकसित जो अर्थव्यवस्था उनते उसके अंतर्गत नहीं किया जाता है। चलिए वैश्विक आधार पर देखते हैं दोस्तों। वैश्विक आधार पर अर्थव्यवस्था का वर्गीकरण, सबसे क्लोज्ड इकोनॉमी, वैसी अर्थव्यवस्था जहां दूसरे देशों के साथ जो है किसी भी प्रकार का कोई लेन देन नहीं होता, अर्थात ना कोई वस्तु का अन्य देश से आयात होता है, ना ही उस देश से किसी वस्तु का निर्यात किया जाता है, तो इसे क्लोज्ड इकोनॉमी या बंद अर्थव्यवस्था कहा जाता है। इसका उदाहरण जो है उत्तर कोरिया है। ठीक है, एक्स माइनस एम बराबर जीरो, अर्थात निर्यात माइनस आयात इक्वल टू जीरो, ना निर्यात होता है ना आयात, उस देश से ना निर्यात किया जाता है ना कोई वस्तु आयात। ठीक, चलिए खुली अर्थव्यवस्था, ओपन इकोनॉमी, लगभग अब आज के परिवेश में पूरे विश्व में खुली अर्थव्यवस्था का इकोनॉमी है। वैसी अर्थव्यवस्था जिसका शेष विश्व के साथ आर्थिक संबंध होता है। ऐसी व्यवस्था में उत्पादन, उपभोग और पूंजी निर्माण बाहरी लेन देन से प्रभावित होती है। देखिए आधुनिक विश्व के लगभग सभी अर्थव्यवस्थाएं खुली अर्थव्यवस्था है। चलिए अर्थव्यवस्था का क्षेत्र ये काफ़ी महत्वपूर्ण है और इस तरह के भी क्वेश्चन परीक्षा में प्रायः पूछे जाते हैं। सामान्यतः संपूर्ण अर्थव्यवस्था की आर्थिक गतिविधियां को लेखांकित करने के लिए इसे तीन क्षेत्रों सेक्टर में विभाजित किया गया है। प्राथमिक क्षेत्र, प्राइमरी सेक्टर, इसके अंतर्गत अमूमन आप लोग सीधे जानते हैं कि कृषि, तो हमने जो ये कंटेंट है ncert बेस्ड है, इसीलिए मैंने उसको थोड़ा सा डीपली आप लोग को भी शेयर करूंगा। इसके अंतर्गत जहां है प्राकृतिक संसाधनों को उत्पादन के रूप में प्राप्त किया जाता है। ठीक है दोस्तों, इसके अंतर्गत अर्थव्यवस्था के प्राकृतिक क्षेत्रों का लेखांकन किया जाता है, प्राथमिक क्षेत्र कहलाता है।
इसे कृषि और संबंध क्षेत्र भी कहा जाता है। इसका देखिए उदाहरण देखिए, कृषि है, वानिकी है, पशुपालन, मत्स्य, खनन और उत्खनन। अमूमन लोग कृषि जानते हैं, याद भी करते हैं, क्वेश्चन बुक में भी रहता है कृषि, लेकिन मैं इसको थोड़ा डीपली आप लोग के भी शेयर कर रहा हूं ताकि इसके अंतर्गत कृषि के अलावा भी यदि आएगा मत्स्य किस सेक्टर के अंतर्गत आता है, खनन किस सेक्टर के अंतर्गत आता है, तो आप इसका उत्तर सही तरीके से दे सकते हैं। चलिए सेकेंडरी सेक्टर में है, द्वितीय क्षेत्र में जो प्राथमिक क्षेत्र के उत्पादों को अपनी गतिविधियां में कच्चे माल के रूप में उपयोग करती है उसे द्वितीय क्षेत्र कहला कहा जाता है। इसके अंतर्गत जो है विनिर्मित वस्तुओं का उत्पादन का लेखांकन किया जाता है। यहाँ देखिए दोस्तों, तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। निर्माण, निर्माण मतलब परिसंपत्ति का निर्माण जैसे भवन। दूसरा है विनिर्माण। आप दो शब्द को थोड़ा ध्यान से समझे दोस्तों, निर्माण और विनिर्माण। निर्माण है अस्थायी परिसंपत्ति का निर्माण करना और विनिर्माण के अंतर्गत जो है प्रोडक्शन, उत्पादन, किसी चीज़ का, किसी वस्तु का उत्पादन, ठीक है। जैसे कपड़ा फैक्ट्री में उत्पादन होगा, रोटी फैक्ट्री कभी भी बंद हो सकता है, विद्युत ये फैक्ट्री में उत्पादन होता है, गैस, तो जिसका उत्पादन होता है वो विनिर्माण के अंतर्गत आता है और जो अस्थायी परिसंपत्तियां रहती है उसे वो निर्माण के अंतर्गत। चलिए तृतीयक सेक्टर टेरिटरी सर्विस, इसके अंतर्गत जो है सेवाओं का उत्पादन किया गया है दोस्तों, इसलिए इस क्षेत्र को सेवा क्षेत्र भी कहा जाता है। यह क्षेत्र अर्थव्यवस्था के प्राथमिक और द्वितीयक क्षेत्र को अपनी उपयोग सेवा प्रदान करती है। देखिए उदाहरण देखिए दोस्तों, परिवहन है, संचार है, बैंकिंग, बीमा, भंडारण, व्यापार, सामुदायिक सेवा आदि। देखिए अर्थव्यवस्था के अन्य क्षेत्र, अमूमन आपको तीन ही क्षेत्र का पढ़ने को मिलता है किसी गाइड बुक में, लेकिन चूंकि ये हमारा जो है थोड़ा डीपली हम लोग इसमें चर्चा करेंगे ताकि यदि इस तरह के भी प्रश्न पूछे जाएंगे तो आपका गलत नहीं होगा। क्योंकि दिन प्रतिदिन आप देख रहे हैं कि परीक्षा का स्टैंडर्ड जो है थोड़ा हार्ड होते जा रहा है, इसी के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने इसे थोड़ा डीपली कंटेंट उपलब्ध कर आप लोग के भी शेयर कर रहा हूँ। चलिए अन्य क्षेत्र जो है चतुर्थक क्षेत्र, क्वाटरनरी सेक्टर, इसके अंतर्गत बौद्धिक गतिविधियां आती है जैसे सरकार, संस्कृति, पुस्तकालय, अनुसंधान, शिक्षा, सूचना प्रौद्योगिकी। और अंतिम है दोस्तों इस कंटेंट का पंचम क्षेत्र क्विनरी सेक्टर, समाज या अर्थव्यवस्था में उच्च स्तरीय निर्णय लेने वाले संस्थान जैसे मीडिया, विश्वविद्यालय, विज्ञान आदि। तो दोस्तों मुझे आशा है कि ये मेरा जो कंटेंट है भारतीय अर्थव्यवस्था एक परिचय आपको काफ़ी ही लाभकारी साबित होगा। इसे अवश्य देखें और अपने दोस्तों के बीच शेयर भी करें। तो दोस्तों please like and subscribe my channel. Thank you.